नमस्कार साथियों, आज का सेशन बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव एंड मजेदार होने वाला है, क्योंकि आज हम कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को रेस करेंगे कि क्यों USA ने सिर्फ hiroshima और nagasaki को ही ऑप्शन सिलेक्ट किया for dropping the atomic bomb, क्यों उसने Tokyo को सिलेक्ट नहीं किया या क्योटो को सिलेक्ट नहीं किया। Tokyo was the capital of Japan and एक शहर पे अगर वो शायद बम गिराता तो शायद उसी टाइम पे वॉर खत्म होता, क्योंकि USA का मेन मकसद बम गिराने का क्या था, वॉर को खत्म करना ही था ना। तो एक शहर के बदले उसने दो शहर को क्यों चुना? यहाँ पर सवाल ऐसे रेस होते हैं। atomic bomb गिराना एक बहुत ही बड़ा स्टेप होता है, तो क्या USA ने atomic bomb गिराने से पहले जो बाकी के सारे ऑप्शंस है क्या उसे एग्जॉस्ट किया कि नहीं किया? तो ऐसे सवालों को आज हम इस वीडियो के माध्यम से एड्रेस करने की कोशिश करेंगे। साथियों, मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ USA का परसेप्शन लाने की कोशिश कर रहा हूँ एंड क्या वो स्टेप्स थे जिसके अंदर ये पर्टिकुलर शहरों को सिलेक्ट किया गया और Tokyo और क्योटो को नहीं सिलेक्ट किया गया। यहाँ पर मैं कोई भी USA का साइड नहीं लेना चाह रहा हूँ, ना ही मैं कोई यहाँ पर atomic bomb या वायलेंस को प्रमोट करने की कोशिश कर रहा हूँ। जियोपॉलिटिक्स को भी साइड में रख के बस एक हिस्टोरिकल एंगल लेने का हम कोशिश करेंगे यहाँ पर। अब इसी फॉर्म में आगे बढ़ते हुए अगर हम उसी टाइम के साइमल्टेनियस इवेंट्स को देखें तो 1945 के दौरान जर्मनी ऑलरेडी हार चुका था, ठीक है। एंड उस टाइम पे USA के अंदर 1945 में जुलाई में एक ट्रिनिटी टेस्ट होता है, that is Oppenheimer, Robert Oppenheimer ने अपना atomic bomb का परीक्षण किया और उसका सक्सेस उस टाइम के USA के प्रेसिडेंट ट्रूमैन के पास उसका खबर मिलता है, मैसेज मिलता है that the Trinity test has been successful and USA अब बन चुका है एक atomic पावर। अब atomic पावर यूज करने का, वो एटम बम्स को यूज करने का सबसे सक्रिय एंड सबसे उम्दा एग्जाम्पल और डेस्टिनेशन था japan, क्योंकि जर्मनी के हारने के बावजूद भी japan USA के साथ लड़ रहा था। अब सवाल ये था कि अगर USA को जो atomic bomb को यूज करना है japan के ऊपर, तो सबसे पहले इन्हें ये चीज सोचना पड़ेगा कि क्या इनको असल मायने में japan के ऊपर ये bomb को यूज करना है क्या, क्योंकि उस टाइम पर प्रेसिडेंट ट्रूमैन का ये मानना था कि this is a weapon of mass destruction. तो यहां पर उनके पास चार ऑप्शंस थे। ये जो bomb यूज करने से पहले उनके पास चार, उन्होंने अलग-अलग चार ऑप्शंस बनाए थे। ऑप्शन वन क्या था कि ये कन्वेंशनल बॉम्बिंग के साथ ही कंटिन्यू करे, ठीक है, अलग-अलग जापानीज शहरों के ऊपर rather than using the atomic bomb. इसके अलावा ये चाह रहे थे कि हम बाय फुट japan को इन्वेड करने की कोशिश करें एंड एक बार japan कब्जा हो गया उस तो हमें atomic bomb यूज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर ये भी फेल हो जाता है तो तीसरे में क्या है कि हम japan के लोगों को यहाँ पर हम दिखा सके कि भाई हमारे पास atom bomb है, तो उसका हम परीक्षण बेसिकली डेमोन्स्ट्रेशन उनको दिखाएं ताकि वो लोग पहले ही अपना हार मान ले, वो लोग सरेंडर कर ले। एंड चौथा, अगर ये, ये तीनों भी चीज सही नहीं हुई तो चौथे में ये क्या करेंगे, atomic bomb को गिराएंगे। तो ये चार ऑप्शंस इनके पास थे। अब अभी तक इन्होंने atom bomb गिराने का बस इनको एक ख्याल आया था, लेकिन अभी तक इन्होंने 100% सोचा नहीं था कि ये atom bomb गिराएंगे। अब इसी के अंदर सबसे पहला ये क्या था ऑप्शन कि अभी तक है ना ये कन्वेंशनल बॉम्बिंग ही कर रहे थे। इसका मतलब क्या है कि USA के प्लेन्स जो हैं वो बहुत सारे बॉम्ब लेके japan के शहरों के ऊपर वो बम बरसाते हुए चले जाते हैं। उसी में से इन्होंने एक बहुत ही सक्सेसफुल ऑपरेशन करा था at that point of time, it was the operation meeting house, जिसके अंदर बहुत सारे लोगों की डेथ हो गई थी, जहां पर Tokyo के ऊपर इन्होंने बहुत बम बरसाए थे एंड Tokyo पूरा बर्बाद हो चुका था। ऐसे अलग-अलग शहरों के ऊपर इन्होंने बम बरसाए थे। लेकिन ये बम बरसाने के बाद भी एंड ऐसे बम बरसाने पे नियरली थ्री, मोर देन 3 लाख लोग japan के मर गए थे एंड साढ़े चार लाख लोगों से ज्यादा लोग इंजर हो चुके थे। इसके बावजूद भी japan के लोग सरेंडर करने को रेडी नहीं थे। तो ऑब्वियसली ये पता चल चुका था कि भाई कन्वेंशनल bomb करने से भी जापानी हार नहीं मान रहे हैं। तब जाके इन्होंने अब प्लेन से तो सक्सेसफुल नहीं रहे, तो इन्होंने सोचा कि हम क्या करें, हम सेकंड स्टेप लें, that is हम japan के अंदर इन्वेड करें। अब इन्वेड करने के लिए इनको सोल्जर्स को ऑन द फुट भेजना पड़ेगा। So at that point of time president Truman ने अपने सोल्जर्स को फुट के ऊपर भेजा एंड यहां पर उनको पता था कि दोनों ही साइड से बहुत बहुत लॉसेस होंगे क्योंकि यहां पर युद्ध होगी सोल्जर्स अगेंस्ट सोल्जर्स। तो यहां पर अलग-अलग जगहों पर युद्ध लड़े गए and two of the main important battles at that point of time जो लड़े गए थे वो थे battle of Okinawa and Iwo Jima, जिसके अंदर बहुत सारे अमेरिकन की डेथ हो गई, हजारों अमेरिकन की डेथ हो गई। प्रेसिडेंट ट्रूमैन उस टाइम पे कहते हैं कि मेरा जो कर्तव्य है मेरे अमेरिकन सिटीजन्स की तरफ भी है, अमेरिकन सोल्जर्स की लाइफ बचाना भी है, लेकिन साथ-साथ में मैं इतना निर्दय नहीं हूं, मेरे अंदर ह्यूमैनिटी भी है, मेरे को japan के जो महिलाएं हैं और बच्चे हैं उनका भी देखना है। So at that point of time ये विचार atom bomb का यूज करने का इनके मन में आता है, लेकिन वो डायरेक्टली यूज नहीं करना चाहते थे। तो उसके लिए what did they do is that they decided to demonstrate it to the Japanese people. तो इस टाइम पर जब इन्होंने सोचा कि हम japan के नजदीक में ही एक खाली आइलैंड के अंदर क्या करेंगे, जापानी लोगों को अपना एक संदेश भेजेंगे कि भाई तुम लोग यहाँ पर आओ, देखो कि हमारे पास एक atomic bomb है जिसका परीक्षण हम आपको दिखाएंगे एंड इसके डेवेस्टेटिंग इफेक्ट्स आपको इसी से ही पता चल जाएंगे, तो हम युद्ध आगे नहीं लड़ेंगे, तभी आप अपना सरेंडर दे देना। लेकिन ये चीज सोचा तो इन्होंने सही था, लेकिन इसके कुछ कॉन्ट-, जो कॉन्ट्रास्टिंग एलिमेंट्स थे ना वो थे, मतलब कुछ नेगेटिव एलिमेंट्स थे कि सबसे पहला नेगेटिव एलिमेंट ये था कि, कि क्या गारंटी है कि जापानीज लोग अपने डेलीगेट्स भेजेंगे यहां पर इस पर्टिकुलर डेमोन्स्ट्रेशन को देखने के लिए। सबसे पहली बात यह है। दूसरी बात यह है कि कितना समय लग सकता है japan को ये यकीन दिलाने में कि, अ, या तो फिर कितना समय लग सकता है japan को टेबल पर लाने के लिए कि भाई तुम आओ डेमोन्स्ट्रेशंस देखने को। अब चलो मान लेते हैं कि अगर वो आ भी जाते हैं तो डेमोन्स्ट्रेशंस, अब इसमें डेमोन्स्ट्रेशन कैसा था कि उस टाइम पर इन्होंने 3 atom bombs तैयार करे थे, एक का तो ऑलरेडी परीक्षण हो चुका है इन ऑपरेशन ट्रिनिटी, इनके पास बचे थे 2। अब उनमें से वो एक लेके आएंगे USA वाले और उसका परीक्षण वो करेंगे, ठीक है। तो सबसे पह-, मतलब बच गए थे सिर्फ 2, और एक का जब अगर वो परीक्षण कर रहे हैं, उस परीक्षण में अगर वो सक्सेसफुल होता है, ठीक है, क्योंकि उस परीक्षण में क्या हो रहा है कि वो प्लेन से उसको नीचे गिराएंगे bomb को और नीचे ही वो बीच रास्ते में वो, वो इग्नाइट होगा and then it will blast. अब if it is a successful परीक्षण तो जापानियों को पता चल जाएगा कि भाई इसका एक्चुअल में कितना लिमिट है। तो japan क्या कर सकता है कि उसके काउंटर मेजर्स वो बना सकता है, that is bunkers वगैरह, ये सारी चीजें वो बना सकता है, तो शायद युद्ध और ज्यादा लंबे समय तक चल पाए। इसके अलावा अगर वहां पर वो जो डेमोन्स्ट्रेशन है वो फेल हो जाता है, मान लो अगर इन्होंने बम ऊपर से नीचे गिराया और अगर वो ब्लास्ट नहीं हुआ तो USA का इमेज japan के नजरों में और ज्यादा खराब हो जाएगा। ठीक है, सो बेस्ड ऑन दैट यहां पर USA अब सोच रहा था कि इसके नेगेटिव फॉलआउट्स हैं, तो अब हम एक काम करेंगे कि बगैर इनको बताए हुए हम atom bomb को गिराएंगे इनके शहरों पे। तो अब यहां पर इन्होंने डिसाइड तो कर लिया था कि अब atom bomb को गिराना है। अब गिराना है तो कहां पर गिराना है, तो इसके लिए क्या किया गया ना, सिटीज मतलब सिटी सिलेक्ट करने के लिए एक कमिटी बनाई गई। अब वो कमिटी से पूछा गया कि हमको सिटी सिलेक्ट करने हैं, हमारे पास दो atom bomb है तो हमको सिटी सिलेक्ट करने हैं, हमको कहां कहां पर गिराना है। तो अब वो जो कमिटी बनी वो तीन लोगों की कमिटी उस टाइम पे बनी थी। अब उन तीन लोगों में एक थे oppenheimer, वो स्वयं थे, दूसरे थे स्टिमसन एंड तीसरे एक मिलिट्री जनरल थे। अब उन तीनों से ये चीज पूछा गया कि कौन से बेसिस के ऊपर हम वो पर्टिकुलर शहरों को सिलेक्ट करेंगे japan के अंदर। तो उन्होंने दो क्राइटेरियाज मेजरली निकाले। सबसे पहला क्राइटेरिया यहां पर यह था कि वो जो भी टारगेट सिटी रहेगा ना, वो इस पर्टिकुलर atom bomb गिरने से पहले वहां पर कोई भी कन्वेंशनल बॉम्बिंग भी नहीं हुआ होना चाहिए, वहां पर कोई एकदम साफ सुथरा होना चाहिए, क्योंकि यहां पर ये लोग ये दर्शाना चाहते थे कि अगर कोई bomb इसके पहले वो टारगेट सिटी के ऊपर नहीं हुआ है तो वहां पर वो atom bomb का इंपैक्ट वो बेसिकली पूरे japan को दिखा सकते थे। So that was one major role. इसके अलावा यहां पर इन्होंने ये बोला कि ऐसे ही हम कोई भी शहर को नहीं उठा लेंगे, उस शहर के अंदर कोई ना कोई मिलिट्री प्रेजेंस होना चाहिए, या मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट या मिलिट्री का जो वेयर हाउस है वो सब होना चाहिए, तभी जाके हम वो शहर को उठाएंगे, वो उसको सिलेक्ट करेंगे। तो इसी के अंदर क्या होता है ना कि ये लोग चार अलग अलग शहरों को सिलेक्ट करते हैं and means that is the committee. यहाँ पर वो शहर कौन से होते हैं, Niigata, Kyoto, Hiroshima and Kokura. यहाँ पर देखिए nagasaki कहीं पर भी नहीं है, nagasaki इस एरिया के अंदर आता है, लेकिन अभी ओरिजिनल लिस्ट के अंदर nagasaki है ही नहीं, और ये चार शहर होते हैं। अब इन चार शहरों में से ये डिसाइड किया जाता है कि हमें कहां पर करना है। तो hiroshima के ऊपर जो एस्पेक्ट था ना वो फिक्स था, क्योंकि hiroshima के अंदर बहुत ज्यादा मिलिट्री प्रेजेंस उस टाइम पर जापानियों का था, इनका वेयर हाउस था, बहुत ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा था आर्म्स एंड एम्यूनिशंस का hiroshima के अंदर। So that was there. Apart from that यहाँ पर एक जो पॉलिटिशियन थे उस टाइम के, that is the secretary of war जो USA के थे, that is Stimson, वो युद्ध से पहले, world war 2 से पहले वो japan गए थे अपने पत्नी के साथ अपने हनीमून पे। तो जब वो वहां पर गए तो उन्होंने क्योटो को देखा था, मतलब क्योटो गए थे वो, और उन्होंने वहां पर क्योटो के रिचनेस को देखा कि कितना थाउजेंड्स ऑफ ईयर्स का वहां पर हिस्ट्री है, वहां का कल्चरल एक्टिविटीज कितने ज्यादा स्ट्रांग है, मतलब वहां पर लीनिएज एंड लेगेसी था japan के पूरे कल्चरल हिस्ट्री का। तो अगर क्योटो के ऊपर बम बरसाएंगे तो कहीं ना कहीं japan का पूरा लीनिएज ही खत्म हो सकता है। अब ये पॉइंट थोड़ा सा उनके दिमाग में था, लेकिन क्योटो से उनका अलग ही संबंध था, क्योंकि क्योटो में वो किस लिए गए थे, अपना हनीमून मनाने के लिए गए थे। तो उनका और उनके वाइफ का वहां पर बहुत ज्यादा मतलब जो प्रेम था क्योटो से और उनके लोकल कस्टम एंड कल्चर से वो बहुत ज्यादा था। इसके लिए वो नहीं चाहते थे कि क्योटो के ऊपर atomic bomb को गिराया जाए। तो उन्होंने उस कमेटी के बाकी के लोगों से बात किया एंड उस टाइम पर उन्होंने क्योटो को लिस्ट से हटाने की बात करी, लेकिन बाकी के दोनों मेंबर्स लिस्ट में से हटाने की बात नहीं कर रहे थे, क्योंकि वो बोल रहे थे, यहां पर मिलिट्री जनरल बोल रहे थे कि in war everything is fair, मरना तो है and apart from that location का कोई वैल्यू नहीं। लेकिन बाद में थोड़ा बहुत लॉबिंग किया गया यहां पर स्टिमसन द्वारा एंड तब जाके यहां पर क्योटो का नाम हटा के nagasaki को ऐड कर दिया जाता है, और तब जाके वो यहाँ पर लिस्ट पास ऑन की जाती है and at that point of time ये डिसाइड करते हैं कि अब ये bomb गिराएंगे। सो अगस्त सिक्स्थ, अगस्त सिक्स्थ को ये लोग डिसाइड करते हैं कि सबसे पहला bomb गिराया जाएगा एंड सबसे पहला bomb मतलब यहाँ पर प्लेन में आता है, that is B twenty nine aircraft इनका होता है एंड उस प्लेन के अंदर hiroshima के ऊपर सबसे पहला bomb गिराया जाता है जिसको बोला जाता है लिटिल बॉय। इस पर्टिकुलर bomb के वजह से नियरली वन लाख फोर्टी थाउजेंड लोगों का मृत्यु होता है। यहां पर japan को पता चल चुका रहता है कि भाई atom bomb का कितना बड़ा एस्पेक्ट है, मतलब कितना बड़ा उसका इंपैक्ट है। सो, यहां पर अभी तक वो समझ नहीं पाए थे कि हमें युद्ध रोकना है कि नहीं रोकना है। और उसके कुछ ही तीन दिन के बाद दैट इज अगस्त नाइन को यहां पर दूसरा बी ट्वेंटी नाइन का प्लेन निकलता है अमेरिका का, जिसके अंदर दूसरा atom bomb होता है दैट इज फैट बॉय, जो hiroshima पर गिराए गए atom bomb से भी बहुत ज्यादा पावरफुल था एंड वो पूरा एरिया को खत्म कर सकता था। वो atom bomb बढ़ रहा था कोकुरा के तरफ, क्योंकि कोकुरा एक बहुत मेजर एस्टैब्लिशमेंट था अगेन, जहां पर बहुत ज्यादा मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट वहां पर था, आर्म्स एंड एम्यूनिशंस वगैरह थे। कोकुरा को ये खत्म करना चाहते थे, लेकिन वहां पर बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट वो प्लेन, वो बम वहां पर नहीं गिरा पाया। तो यहीं पर आगे nagasaki था, तो वो nagasaki पर गया और nagasaki पर उसने बम गिरा दिया। यहां पर nagasaki में estimated death is more than forty thousand to seventy thousand का एस्टिमेटेड डेथ है। सो पॉइंट ये था कि ऐसे करके ये सिलेक्शन किया गया of this particular Hiroshima and Nagasaki and Kyoto को लिस्ट से हटाया गया। अब सवाल ये है कि जो Tokyo है, Tokyo को क्यों यहां पर सिलेक्ट नहीं किया गया in the particular bombing. So Tokyo को नहीं सिलेक्ट करने का मेन कारण यही था यहां पर कि इनका वो इंपीरियल कैपिटल था, उस टाइम पे एम्परर हिरोहितो और ये सब इधर ही बैठते थे। सो, अगर इन्होंने Tokyo के ऊपर बम गिरा दिया, so at that point of time सारे ही लोग जो इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज है japan के, वो सबका डेथ हो जाएगा। और अगर सबका डेथ हो गया, ये वॉर को तो खत्म करना चाहते थे जल्द से जल्द, लेकिन अगर सबका ही डेथ हो गया तो ये अग्रीमेंट और ट्रीटी किसके साथ करेंगे वॉर को खत्म करने का? अगर सब लोग इधर ही मर जाते हैं तो शायद कोई और अलग-अलग जगह से लोग विद्रोह में उठ जाएं and some new power will come, कोई तो भी नया पावर में राइज हो जाएगा एंड शायद तब वो लोग गुस्से में रहेंगे क्योंकि इनके Tokyo को बर्बाद किया है ना, तो वो लोग गुस्से में रहेंगे एंड वो लोग उस वॉर को और लंबे समय तक खींच सकते हैं। तब जाके USA इस पर्टिकुलर चीज पे आया था कि Tokyo के ऊपर हमें बम नहीं गिराना है, क्योंकि अगर Tokyo के अंदर लोग जीवित हैं और अगर वो देख रहे हैं कि बाकी एरियाज के अंदर क्या बर्बादी है, तो उनको ये पता चल जाएगा कि नहीं भाई बर्बादी है, हमें युद्ध को रोकना पड़ेगा। So that is why the USA did not decide to bomb Tokyo, लेकिन it decided to bomb the other areas. ठीक है, सो अब यहां पर दूसरा bomb बरसाने की कभी जरूरत ही नहीं पड़ती, ठीक है, nagasaki के ऊपर, लेकिन वहां पर कुछ जियोपॉलिटिकल टेंशन थे जिसके वजह से उसको गिराया गया, जहां पर यह कहा जाता है कि USA को बस सोवियत को दिखाना था, यूएसएसआर को, कि उनके पास atomic bomb है। सो उसी वजह से उन्होंने nagasaki के ऊपर बम गिराया। सो ये इसके बाद जियोपॉलिटिक्स आ जाएगा, बट यहां पर अभी तक के लिए बस हिस्ट्री इतना ही था। सो आई होप इस पर्टिकुलर सेशन में आपको ये एनालिसिस समझ आया होगा। So with this I thank every one of you for watching this particular session. Thank you everybody.